मुच्वल फंड डिस्टिबूटर बढ़ने के लिए निसम एक्जाम निकालना पड़ता है तो निसम को फॉर्म भरिये सबसे पहले तो निसम को फॉर्म बनने के लिए सबसे उसका साइट है गूगल में जाकर साइट टाइप किजिए न आई एसम तो आपको मिलेगा निसम का लिंक है यहां पर टाइप किजिए ऐसा आपको देखने को मिलेगा निसम सबसे हैं यहां पर अगर एकवांट है तो आप लॉगिन कर सकते हैं लेगे नियू एकवांट में जाकर आप यहां पर अपना scan copy of pen card scan copy of photograph और scan copy of proof address और education qualification & employment details डाल सकते हैं employment अगर नहीं है तो कोई जोरी नहीं है एडिकेशन क्लिफिकेशन डाल सकते हैं ठीक है यहाँ पर आपका इमेल आइडी नाम फादर नेम और यह सब फोटो स्कैंड अधहार का आड्रेस यह सब दानने के बाद कि पिश्च करते हैं अब यहां पर लॉग इन कर रहे हैं लॉग-इन कर लेने के बाद यहां पर आपका य्यां निसें कर दिखाएगा यहां लेफ्ट साइट में यहां पर देख रहे होंगे Enrollment तो हमको NISM Exam के लिए Enroll होना है ठीक है तो Enrollment पर क्लिक करेंगे यहां पर आपको दिखा रहे होगा Enroll for Examination अब यहां पर देख सकते हैं बहुत सारा Certification है तो आपको Certificate लेना है वो Mutual Fund Distributor का लेना है तो अगर आप English में एक्जाम देना चाहते हैं तो English चूज कर सकते हैं यहां हिंदी में तो हिंदी में तो यहां NISM 5A है यहां English देख रहे होंगे अब यहां पर आपको पेमेंट करने के बाद आपको यहां प्रोसीड टू इंजामनेशन करना है उसके बाद वहां पर आपको सेंटर चूज करने के देगा यहां पर आप इंडओल हो जाएंगे ठीक है आप इंड好啦 ठीक के यहां पर माइंन्रलिम dedicate को दिखा देगा तो हम्हां नहींडव किया है तो हमको यहां दीखा historically not इंडव फो इनिड़ैनेशन तो आपको वहां दिखाद कर देगा कौब कितना तारीक का देट है कि विकली इसका एक्जाम होता है ठीक है अब यहां जैसे मेरा सर्टिफिकेट आया हुआ है जैसे एक्जाम अगर हम पास कर लेते हैं आपको 60 से साइध उपर लाना रहता है 60 से उपर 50 या 60 से उपर लाना रहेगा तो अगर आप लिए आएंगे तो सिधा सिधे आपका हो जाएगा सेलेक्शन इसमें आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा ठीक है यह तुरंट एक्जाम आप देखर तुरंट आप आते हैं तो उसी टम आपको एक्जाम का रिजल्ट बता दिया जाता है ठीक है थैंक यू फो वाचिंग इस वीडियो